इस क्वेश्चन में हमें इन दोनों में से एक सिंबल इस फिल इन द ब्लैंक्स में डालना है। ये मेरे सिंबल कुछ ऐसे होते हैं। इस वाले को कहते हैं इज़ अ सबसेट। अगर मैं इसमें डैश डाल दूँ, इसका मतलब इज़ नॉट अ सबसेट, यानी हमें यहाँ पे पता लगाना है कि ये वाला सेट मेरा सबसेट है इस सेट का। ए मेरा सबसेट होता है बी का, अगर सारे एलिमेंट्स ऑफ ए मेरे बी में हो। यहाँ पे मैं नोटिस करूँ मेरा ए इस सेट में नहीं है, इसका मतलब सारे elements of this set is not in this set. इसका मतलब ये जो ए बी सी वाला सेट है ये मेरा सबसेट नहीं है इसका, तो मैं ये वाला सिंबल यूज़ करूँगा, नॉट अ सबसेट वाला, कुछ ऐसे। ये मेरा आंसर आ गया।